रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
Hello friends, welcome to Sasmita Mohanty channel.
आज हम poha pakora बनाएँगे। देखिए कितना Crispy बना है। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे। poha pakora बनाने के लिए हम यहाँ पे एक कप poha लिए हैं। इसको अच्छे से हम साफ कर दिए हैं। अभी हम इसको धो लेंगे दो तीन बार। धोने के बाद हम एक छन्नी में इसको छान लेंगे। अभी हम इसको एक बर्तन में निकाल देंगे। और इसको रेस्ट के लिए पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। अभी पंद्रह मिनट हो गया है। poha देखिए अच्छे से नरम हो गया है। अभी हम इसको हाथ से अच्छे से मैश कर लेंगे। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल देंगे, क्योंकि हाथ से अच्छे से मैश करने में आसान रहेगा प्लेट में। poha थोड़ा poha poha थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, इसलिए हम थोड़ा सा पानी इसमें डालेंगे। इसको हाथ से अच्छे से मसल मसल के आपको चिकना करना है।
देखिए, poha को हम अच्छे से मैश कर लिए हैं। हम यहाँ पे एक उबले हुए आलू लिए हैं। इसको उबाल के रखे हैं आलू को और अभी हम इसको ग्रेटर से ग्रेटेड करेंगे। ऐसे करने से आलू अच्छे से मैश हो जाएगा। आपके पास ग्रेटर नहीं है तो आप हाथ से अच्छे से कर दीजिए। अभी हम दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। poha और आलू को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसमें नमक डाले हैं। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं, मगर थोड़ा सा कम डालिए, ज़्यादा नहीं डालना है। चाट मसाला हाफ टी स्पून, जीरा one teaspoon, pepper powder half teaspoon, mixed herbs one teaspoon. अगर आपके पास मिक्स्ड हर्ब नहीं है तो आप इसी के जगह गरम मसाला डाल दीजिए। हम यहाँ पे चिली फ्लेक्स लिए हैं। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसके जगह चिली पाउडर डाल सकते हैं। हम यहाँ पे मिक्स्ड हर्ब और चिली फ्लेक्स लिए हैं। अभी हम सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हम हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको अच्छे से मैक्स कर देंगे। देखिए, अभी हम हाथ को अच्छे से धो लिए हैं और हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे।
अभी हम थोड़ा सा ऐसे लोई बनाएँगे, देखिए। और इसको अच्छे से गोल कर दीजिए और थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए। जैसे आप पूरी के लिए लोई बनाते हैं, ऐसे ही साइज़ का हम बनाए हैं यहाँ पे। ऐसे अभी हम सारे बना लेंगे। देखिए, ऐसे अभी हम सारे बना लिए हैं। अभी हम ऑयल गरम कर रहे हैं। ऑयल गरम होने के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। ऑयल को थोड़ा गरम होने दीजिए। देखिए, ऑयल गरम हो गया है। अभी हम इसको इसमें डालेंगे। एक तरफ से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको पलटाएँगे। ऑयल को गर्म होने के बाद आपको डालना है और इसके बाद आपको गैस का फ्लेम को लो मीडियम करना है, क्योंकि धीरे धीरे होगा तो क्रिस्पी बनेगा, अंदर से नहीं तो कच्चा रह जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए ऑयल गर्म होने के बाद गैस का फ्लेम को लो मीडियम कर दीजिए। अभी चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन अच्छे से हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे। अभी हम दूसरे को ऐसे ही फ्राई कर लेंगे।
ज़्यादा हाई फ्लेम में इसको नहीं पकाना है। तेल गर्म होने के बाद जब इसको आप डालेंगे, गैस का फ्लेम को लो मीडियम कर दीजिए। वो धीरे धीरे होगा तो दोनों तरफ़ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा और अंदर से भी Crispy बनेगा। देखिए, दोनों तरफ़ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे। देखिए, poha pakora बनके रेडी हो गया। ये बहुत Crispy बना है, बहुत टेस्ट लगेगा खाने में। आप एक बार इसको घर में बनाइए। देखिए, अभी हम आपको दिखाएँगे कितना Crispy बना है। देखिए, बहुत टेस्ट और बहुत Crispy बनेगा।
अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.